नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हितेश और स्वागत है आपका हमारे चैनल Hacks Of Life में। आज हम बात करेंगे one plus 5 और Samsung Galaxy S8 के बारे में। दोनों ही अपनी कंपनी के फ्लैगशिप फ़ोन्स हैं और काफ़ी प्रीमियम स्मार्टफोन्स हैं और काफ़ी बढ़िया आपको फीचर्स देते हैं। तो आज हम बात करेंगे कि कौन सा फ़ोन आपके लिए बेटर है इनमें से। तो सबसे पहले यदि हम प्राइस की बात करें तो one plus 5 का जो सिक्स जी बी वाला वर्जन है वो आपको मिलता है बत्तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में, और एट जी बी वाला वर्जन जो मिल वाला वर्जन जो है वो मिलता है आपको थर्टी एट थाउजेंड रुपी में। और सैमसंग की जहाँ तक हम बात करें, सैमसंग गैलेक्सी 8 आपको मिलता है लगभग फिफ्टी एट थाउजेंड रुपी में। तो अब हम बात करते हैं इनकी डिस्प्ले और इनकी लुक के बारे में। डिस्प्ले की जहाँ तक बात करें तो one plus 5 में आपको फाइव इंच की डिस्प्ले मिलती है। फाइव इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, काफ़ी क्लियर डिस्प्ले है। लेकिन थिकनेस की यदि हम बात करें तो वो सेवन पॉइंट टू एम एम की है। लेकिन यदि हम सैमसंग गैलेक्सी S8 पर जाएं तो इसमें आपको दोनों तरफ से कर्व एज डिस्प्ले मिलती है, जो कि इस फ़ोन को काफ़ी सुंदर बनाती है। और बैक पे जो आपको ग्लास मिलता है, इससे ये फ़ोन काफ़ी अच्छा दिखता है। तो स्क्रीन इसकी 5.8 इंच है, लेकिन इसकी डायमेंशंस जो है वो आपको one plus 5 से काफ़ी कम मिलती है। इस कारण ये फ़ोन हैंडी है और यूज़ करने में काफ़ी आसान है, और इसकी स्क्रीन भी आपको इससे बड़ी मिल जाती है। दिखने में भी Samsung Galaxy S8 OnePlus 5 से काफ़ी अच्छा है। तो इस कारण से जो डिस्प्ले, जहाँ तक हम दिखने की और डिस्प्ले की बात करें तो उसमें गैलेक्सी S8 बाजी मार जाता है, क्योंकि इसकी डिस्प्ले जो है वो क्वाड एच डी डिस्प्ले है, जबकि one plus 5 की डिस्प्ले एक नॉर्मल एच डी डिस्प्ले है। अब हम बात करते हैं परफॉर्मेंस की। परफॉर्मेंस की जहाँ तक हम बात करें तो processor में आपको मिलता है क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 835 one plus 5 में, जो कि ये काफ़ी बढ़िया processor है। और सैमसंग गैलेक्सी S8 की में बात करें तो हमें मिलता है सैमसंग का एक्सिनोस 9 ऑक्टा कोर processor, जो भी काफ़ी बढ़िया है। रैम की जहाँ तक हम बात करें तो one plus 5 में आपको दो वर्जन मिलते हैं, सिक्स जी बी और एट जी बी वाला, और सैमसंग गैलेक्सी S8 में सिर्फ आपको फोर जी बी रैम ही मिलती है। तो परफॉर्मेंस में हमें उम्मीद है कि one plus 5 काफ़ी बेटर परफॉर्म करेगा, क्योंकि इसकी रैम काफ़ी ज़्यादा है। तीसरी हम बात करें बैटरी की, तो बैटरी आपको इसमें मिलती है one plus 5 में थर्टी थ्री हंड्रेड एम ए एच और गैलेक्सी S8 में आपको मिलती है थ्री थाउजेंड एम ए एच की। लेकिन one plus 5 में आपको एक बड़ा बेनिफिट ये है कि इसमें आपको डैश चार्ज मिलता है, जो कि इसकी बैटरी को काफ़ी तेज़ी से चार्ज कर देता है और आपको काफ़ी फ़ायदा देगा। अब हम बात करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो one plus 5 काम करता है सेवन एंड्रॉयड सेवन पॉइंट वन पॉइंट वन नोगट पे, और जो सैमसंग गैलेक्सी S8 है वो सेवन पॉइंट ज़ीरो नोगट पे काम करता है। लेकिन हमें उम्मीद है कि सैमसंग गैलेक्सी S8 पे भी हमें आने वाले समय में अपडेट्स देखने को मिलेंगी। बिल्ड क्वालिटी दोनों की ही एल्यूमिनियम से बने हैं, और सैमसंग गैलेक्सी S8 में आपको बैक पे ग्लास मिलेगा, जबकि one plus 5 में एल्यूमिनियम ही मिलेगा।
उसके बाद अगर हम बात करें camera के बारे में तो one plus 5 का एक मेन फीचर camera है। इसमें आपको बैक पे ड्यूल camera मिलता है जो कि ट्वेल्व ट्वेंटी मेगापिक्सल पर सिक्सटीन मेगापिक्सल का ड्यूल camera है। इसके बेनिफिट्स आपको ये है कि ये आपको एक तो बढ़िया ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन देता है, दूसरा आपको ब्लर इफेक्ट बहुत अच्छा मिलता है जिसको इन्होंने डेप्थ ऑफ फील्ड का नाम दिया है, जिससे कि आप ब्लर इफेक्ट वाली पिक्चर्स बहुत ही बढ़िया तरीके से ले सकते हैं। Samsung Galaxy S8 के बारे में बात करें तो इसमें आपको 12 मेगापिक्सल का ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन वाला camera मिलता है। camera परफॉर्मेंस इसकी काफ़ी अच्छी है, तो camera लेकिन यहाँ पर हम मानेंगे कि one plus 5 का ही विन करेगा क्योंकि इसमें ड्यूल camera में जो फीचर्स हैं वो Samsung Galaxy S8 नहीं दे सकता। अगर हम फ्रंट camera की बात करें तो फ्रंट camera भी one plus 5 का camera है जो वो 16 मेगापिक्सल का है और Samsung Galaxy S8 का है जो वो 8 मेगापिक्सल का camera है। दोनों ही फ़ोन्स फोर जी हैं, डुअल सिम को सपोर्ट करते हैं और काफ़ी बढ़िया है फ़ोन्स हैं। एन एफ सी भी दोनों में आपको मिल जाएगा। दोनों में आपको टाइप सी टाइप की यू एस बी चार्जिंग केबल मिल जाती है। बस यही था इनके कुछ मेन फीचर्स का comparison. यदि हम प्राइस की बात करें तो यदि आपका बजट, यदि आप एक प्रीमियम ब्रांड ही खरीदना चाहते हैं तो वो Samsung Galaxy S8 आप चूज़ कर सकते हैं। लेकिन यदि आपका price to price to features ratio देखें तो one plus 5 आपके लिए काफ़ी अच्छा है। एक प्रीमियम बहुत ब्यूटीफुल लुकिंग फ़ोन है और आपको ये फीचर्स भी काफ़ी बढ़िया देता है, परफॉर्मेंस में भी आपको बहुत बढ़िया लगेगा और camera में भी आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट देगा। प्राइस भी इसका Samsung Galaxy S8 से काफ़ी कम है, लेकिन फीचर्स जो हैं वो Samsung Galaxy S8 को पूरी तरह टक्कर देते हैं। तो यदि आपको ये Video पसंद आई हो तो प्लीज़ नीचे दिए गए लाइक बटन पर क्लिक ज़रूर करें और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Video को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।